भरपूर तेजी बनती दिख रही है। क्या हो रहा है ग्लोबल मार्केट्स में metals को लेकर जानने की कोशिश करते हैं। आइए नेहा हमारे साथ तैयार हैं इस वक्त बताने के लिए क्या कुछ एक्शन metals में हुआ है। नेहा बताइए।
सर मॉर्निंग metals की कीमतों में यहाँ पर रिबाउंड देखने को मिल रहा है। कॉपर छह हफ्ते बाद पहली बार यहाँ पर वीकली गेन्स रजिस्टर करने जा रहा है, लेकिन नोटिसेबल जो स्ट्रेंथ है वो जिंक और एल्यूमिनियम में है। एक एक महीने की ऊंचाई पर ये metals चले गए हैं। आपको याद होगा कि दस दिन पहले जब हमने इसके बारे में बात की थी, ये दोनों metals चार से पांच महीने के निचले स्तर पर हैं। तो अगस्त का महीना शुरुआत से लेकर अब तक एक जबरदस्त आप कह सकते हैं बाउंस बैक वाला पीरियड रहा है और अब एक एक महीने की ऊंचाई पर है और लगातार दूसरी वीकली स्ट्रेंथ की तैयारी है। दरअसल कारण क्या है? वही कारण जिससे दुनिया भर के इक्विटी मार्केट्स यहाँ पर स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं। अमेरिका रिसेशन की चिंताएं यहाँ कम होती दिख रही है। जिस तरह के यहाँ पर आंकड़े निकल कर आए हैं, आर्थिक आंकड़े, उनका पूरा पूरा यहाँ पर सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दिया है। हमने देखा था दो दिन पहले डॉलर इंडेक्स में भी तेज गिरावट आई थी, उसके चलते भी metals को यहाँ पर सपोर्ट मिला है। कुछ इनके अपने भी फैक्टर्स हैं। मिसाल के तौर पर कॉपर, दुनिया की जो सबसे बड़ी कॉपर माइन है बीएचपी की एस्कॉन्डिडा माइन, यहां पर हड़ताल चल रही है और ये इस हफ्ते की शुरुआत से ही जारी है। यहां पर बोनस को लेकर, पे पैकेज को लेकर कोई सहमति यूनियन और कंपनी के बीच में नहीं बन पा रही है। अब इससे ग्लोबल सप्लाई प्रभावित होने का डर लग रहा है। और याद रखिएगा कि पिछले साल इनकी तरफ से पांच से छह परसेंट ग्लोबल सप्लाई की तरफ योगदान रहा है, क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी कॉपर माइन में से आ जाती है। पेरू में कॉपर का उत्पादन जुलाई के महीने में गिरा है। चीन में हम देख रहे हैं कुछ नए प्रोजेक्ट्स उभर रहे हैं, तो एल्यूमिनियम की डिमांड है उसको लेके कुछ यहाँ पर संभावनाएं प्रबल होती हुई दिखाई दे रही हैं। एल्यूमिनियम का जो भंडार है वो जुलाई में एलएमई वेयर हाउस में तेईस परसेंट गिरा है। और इंटरेस्टिंग बात यह है, जो इंडियन ओरिजिन एल्यूमिनियम है, मेटल है, उसकी डिमांड यहाँ पर काफी निकल कर आई है, उसका शेयर यहाँ पर गिरता हुआ दिखाई दिया है। ये भी एक नोटिसेबल फैक्टर है। ऑस्ट्रेलिया में डुकाल रिवर माइन है जो कि चीन की एमएमजी लिमिटेड कंपनी की है, दो महीने के लिए मेंटेनेंस के लिए बंद है। ये भी दुनिया के दस बड़े जिंक माइंस में से आ जाती है। और इकरा की एक रिपोर्ट आई है जिसमें उन्होंने कहा है कि भारत में कंस्ट्रक्शन, इलेक्ट्रिकल और कंज्यूमर ड्यूरेबल्स की जिस तरह की डिमांड आएगी उससे एल्यूमिनियम की जो डिमांड है वो तेजी से बढ़ेगी। इन फैक्टर्स के चलते हमने देखा है metals को सपोर्ट मिला है। साप्ताहिक प्रदर्शन कई कई हफ्तों के बाद अक्रॉस द बोर्ड यहाँ पॉजिटिव टेरिटरी में है। सारे metals डेढ़ से तीन परसेंट मजबूत हैं। लेकिन सर मैं एक चीज यहाँ ऐड करना चाहूंगी, स्ट्रेंथ हमने दो हफ्ते पहले भी देखी थी, लेकिन रिस्क फैक्टर्स अभी भी है। चाइना डिमांड के लिहाज से अभी भी एक बड़ा रिस्क फैक्टर बन के उभर रहा है, क्योंकि वहां पर ना प्रॉपर्टी ना फैक्ट्री आउटपुट के डेटा अभी भी अच्छे निकल कर आ रहे हैं। तो ये देखने वाली बात होगी कि ये स्ट्रेंथ तो दिखाई दी है अभी, लेकिन क्या ये सस्टेन कर पाती है कि नहीं, ये एक बड़ा सवाल है।
हम्म, तो मजबूती तो है, लेकिन मजबूती काफी इस बात पर डिपेंड करेगी कि चीन से आंकड़े बेहतर होते हुए दिखें। एक जो नीचे का डर था वो खत्म हुआ कि अमेरिका में मंदी नहीं होने वाली है, लेकिन ऊपर तेजी के लिए यह जरूर चाहिए कि यहाँ मंदी ना हो और चीन में थोड़ी सी मांग में बढ़त आती हुई दिखे। लेट्स सी क्या कुछ होता है। तो इस बीच अभी भी मेटल थोड़े से ऊपर नीचे वोलेटाइल हो सकते हैं, ये है आपके लिए राय आती हुई है। इस बीच बात।